हेलो बच्चों, तो संडे की वजह से आज वीडियो थोड़ा लेट पोस्ट हो रहा है। तो आज टर्न है Pharmaceutics-I part-4, ठीक। तो part-4 हम लोगों ने जैसे बात की थी कि part-4 ख़त्म होते ही हम लोग एग्ज़ाम लेंगे। कल वीडियो भी बनाया मैंने, उसके बाद भी लोगों का यही क्वेश्चन है, सर एग्ज़ाम कब लेंगे। मीन्स वीडियो बना दिया है, सब कुछ बता दिया, इवन ये भी बता दिया कि फर्स्ट ईयर वाले जो भी हैं वो अगर ये जानना चाहते हैं कि आगे क्या करना है, कैरियर आफ्टर डी Pharm, ये भी मोटिवेशन पे उसका भी वीडियो बना दिया, लिंक भी दे दिया, सब कुछ कर दिया, फिर भी आपके क्वेश्चंस जो है एज इट इज़ हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता बताने का। खैर हम लोग क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। Bases consist of, consist of base होते हैं ना, ऑइंटमेंट बेस वगैरह जैसे होते हैं, bases of water soluble hydrocarbon, vegetable oil, animal fat and waxes. तो ये क्या, ये क्या होते हैं, कौन से ऐसे होते हैं जिसमें सॉल्युबल हाइड्रोकार्बन होता है, water soluble hydrocarbon, vegetable oil, animal fat और वैक्स। एब्जॉर्प्शन बेस होते हैं, ओलिजिनस बेस होते हैं, इमल्सन बेस होते हैं, या इनमें से कोई नहीं होते हैं। तो बच्चों जो ओलिजिनस बेस होते हैं that is consist of water soluble hydrocarbon, vegetable oil and animal fat and waxes. Okay, अब लेनोलिन, ये क्वेश्चन आपके सीनियर्स के एग्जाम में आया था सेकेंड शिफ्ट में, ठीक, सेकेंड शिफ्ट में जो लोग हों उनको पता होगा। Lanolin is oleaginous base, emulsion base या एब्जॉर्प्शन बेस। तो जो लेनोलिन होता है that is absorption bases, absorption type के बेस होते हैं इसमें, है ना। First edition of pharmacopoeia of India यानी आईपी वाज पब्लिश्ड इन, तो फर्स्ट एडिशन देखो कब पब्लिश हुई फार्माकोपिया, ये नहीं, first edition of pharmacopoeia of India was published in. देखो सारे क्वेश्चन आर एम मेहता के हैं, रेफरेंस के लिए बता दिया हूँ, जिसको भी डाउट हो उधर जाके क्रॉस वेरीफाई करके देख सकते हो, क्योंकि आप लोगों को डाउट्स बड़े होते हैं ना। खैर ठीक भी है, डाउट्स होने भी चाहिए। तो first edition of pharmacopoeia of India was published in, भाई कब हुआ था पब्लिश फर्स्ट एडिशन? 1947 या 1967, 1955 या 1946। तो 1955 में first edition of pharmacopoeia publish हुआ था, ठीक। अब इसके क्या कई पार्ट हैं, first part, second part, third part. तो अब जो अलग-अलग पार्ट, ये पार्ट क्यों बनते हैं, अलग-अलग क्यों बनते हैं, part 1 part 2, चेंजेस क्यों होते हैं, नया edition, first edition, second edition, third edition, fourth edition, fifth edition, ये एडिशन क्यों आते हैं? वो सिर्फ इसलिए आते हैं क्योंकि कुछ ना कुछ अमेंडमेंट्स जब होते हैं तब नई जो है फार्माकोपिया अपने टाइम ड्यूरेशन से रिपब्लिश होती है, नया एडिशन आ जाता है।
अब name of acetyl salicylic acid has been change to aspirin, means पहले फर्स्ट एडिशन में जो बोला जाता था एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड, इसका अमेंडमेंट होकर नाम चेंज कर दिया गया और कर दिया गया एस्प्रिन। तो किस एडिशन में, इंडियन फार्माकोपिया के किस एडिशन में ऐसा हुआ? Third edition, second edition, fourth edition या नन? तो बच्चों थर्ड एडिशन जो था हमारा, थर्ड एडिशन में एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड का नाम चेंज करके एस्प्रिन कर दिया गया, राइट। फिर पायरोजन टेस्ट मॉडिफाइड, देखो पायरोजन टेस्ट पहले भी था लेकिन उसको मॉडिफाई किया गया, यानी मॉडिफाइड पायरोजन टेस्ट। किसमें मॉडिफिकेशन किसमें किया गया, ये किसमें आया pyrogen test, modified pyrogen test? तो first edition, second edition, third edition, fourth edition या नन। तो थर्ड एडिशन में ये भी हुआ था, ठीक। क्या पायरोजन टेस्ट का मॉडिफिकेशन, तो ऑप्शन क्या है, C, sorry A. Pharmacopoeia has been derived from, अब फार्माकोपिया किससे डिराइव हुआ है, किस टर्म से? Latin word, English word, French word या ग्रीक वर्ड? तो pharmacopoeia has been derived from Greek word, Greek word that is pharmakon. कौन सा? फर्माकॉन। तो फर्माकॉन का मतलब क्या होता है? फर्माकॉन का मतलब होता है ड्रग। क्या होता है? ड्रग। और पो-, पोइया क्या मतलब? पोइटिन मतलब जैसे मेक, यानी ड्रग मेकिंग एक तरह से बोल दो। तो फार्माकोपिया, पोएसिस, पोएसिस मतलब मेकिंग, फार्माकॉन मतलब ड्रग और पोएसिस मतलब मेकिंग। ओके, तो कहाँ से लिया गया कुल मिला के ये समझो, pharmacopoeia has derived from Greek word. अब कहोगे सर सोटिक्स में कुछ और पढ़ाओ, लेकिन बेटा ऐसे क्वेश्चन आते हैं, जब आते हैं तो फिर काश पढ़ लिया होता। तो मैं कैस कोई भी ऐसा चांस नहीं देना चाहता और कोई भी ऐसा पैटर्न नहीं छोड़ना चाहता जिस पैटर्न पे क्वेश्चन बने और मैं आपको ना पढ़ाऊं। DT, disintegration test, DT means disintegration test modified in, किसमें मॉडिफिकेशन हुआ था DT? Third edition, second edition, fourth edition या नन? तो बच्चों जो थर्ड एडिशन था सबसे ज़्यादा मॉडिफिकेशन उसी में किए गए थे। डीटी का पायरोजन टेस्ट, ये सारे मॉडिफिकेशन किसमें हुए थे? थर्ड एडिशन में। Okay, title of monograph have been change from Latin to English. पहले क्या लैटिन इंग्लिश चलता था ना अपना, तो लैटिन से इंग्लिश में टाइटल ऑफ मोनोग्राफ चेंज किया गया, ये किस एडिशन में? तो फर्स्ट एडिशन में तो लैटिन में था, और जो बच्चों सेकंड एडिशन जब आया तो सेकंड एडिशन में क्या कर दिया गया, फार्माकोपिया ऑफ इंडिया में जो टाइटल ऑफ मोनोग्राफ था उसको लैटिन से चेंज करके इंग्लिश में कर दिया गया। किसमें? इंग्लिश में। ये किसमें हुआ? सेकंड एडिशन में। ठीक।
तो बी ऑप्शन सही है। अब थोड़ा सा हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा टर्मिनोलॉजी जानेंगे मेजरमेंट की। One drop is equal to, ऐसे क्वेश्चन आते हैं, one drop is equal to point six M L, point zero zero six M L, point zero six M L और सिक्स एम एल। देखो ये क्वेश्चन इसलिए करा दे रहा हूँ, मैं कहता कि आप लोग एक काम करो, टेबल है वो पूरी याद कर लो, तो याद होती नहीं है और फिर आपके दिमाग पे रहता है कौन सा याद करे कौन सा छोड़े, तो इसलिए इस तरह के टर्मिनोलॉजी जो भी होते हैं दो चार छः जो भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो मैं करा दे रहा हूँ, फिर भी आप लोग एक बार पढ़ जरूर लीजिएगा, ठीक। तो one drop is equal to किसके बराबर होती है भाई, one drop point six M L, कहते हैं ना one drop one drop one drop, तो point zero six M L, point zero six M L is equal to one drop, okay. फिर one table spoon full, one table spoon full मतलब क्या होता है, five M L, ten M L, four M L, fifteen M L. तो वन टेबल स्पून फुल मतलब होता है पंद्रह एम एल यानी फिफ्टीन एम एल, ठीक। अब आगे आएगा वन क्या, वन टी स्पून फुल। अभी क्या था टेबल स्पून फुल, अब क्या है टी स्पून फुल। याद रखना डिफरेंस, नहीं तो टेबल और टी के बीच में टेबल टेनिस खेलने लगो, हैं। तो one teaspoonful means four M L, one M L, five M L या टेन एम एल। तो जो वन टी स्पून फुल मतलब होता है फोर एम एल, कितना फोर एम एल। अगर यही टेबल फुल स्पून पूछ लिया जाए तो क्या हो जाएगा पंद्रह एम एल, और टी स्पून फुल फोर एम एल। ध्यान रखना इस चीज़ को, है ना। और one drop equals to point zero six M L, हम लोगों ने पढ़ा ना ये, तो इन चीज़ों को ध्यान में रखना। अब बात आती है one gallon, one gallon equals to fifty fluid ounce, one sixty fluid ounce, eighty fluid ounce या वन थर्टी फ्लूइड आउंस। तो one gallon equals to one sixty fluid ounce, यानी बी ऑप्शन हमारा सही है। नेक्स्ट क्या है, revolving speed of friabilator. Friabilator पहली चीज तो किस काम आता है, फ्राइबलेटर एक्राइलिक का बना हुआ ट्रांसपेरेंट दो पार्ट का मिलकर बना होता है फ्राइबिलिटी चेक करने के लिए। किसकी फ्राइबिलिटी, टैबलेट की फ्राइबिलिटी चेक करने के लिए हम यूज़ करते हैं फ्राइबलेटर का। और फ्राइबलेटर चेक कर क्या करते क्या है कि कितनी उसकी आरपीएम, कितनी स्पीड पे, देखो इसमें फिक्स्ड स्पीड रहती है, ठीक। अब सा-, टैबलेट साइज के हिसाब से उसमें एंगल दिए रहते हैं कि बड़ी टैबलेट है तो एंगल अपना बना लो, है ना, उसमें एंगल का ऑप्शन रहता है, उतने एंगल पे टिल्ट करके चलाया जा सकता है, ठीक। तो कुल मिला के revolving speed of friabilator ten RPM यानी दस रिवोल्यूशन पर मिनट, पच्चीस रिवोल्यूशन पर मिनट, ट्वेंटी रिवोल्यूशन पर मिनट या twenty nine revolution पर मिनट।
तो जो फ्राइबुलेटर होता है उसकी स्पीड फिक्स होती है कितनी, 25 आरपीएम, पच्चीस, 25 रिवोल्यूशन पर मिनट। और इसको क्या करते हैं, कितने बार, 4 मिनट के लिए फिक्स करते हैं। तो 4 मिनट में कितने बार रिवॉल्व करेगा, 100 टाइम्स। कितने, 100 बार, है ना भाई। 1 मिनट में 25 बार तो 4 मिनट में 100 बार, राइट। तो उसके बाद क्या करते हैं, उसके बाद हम लोग क्या परसेंटेज निकाल लेते हैं कि कितना परसेंट वेट लॉस हुआ। मीन्स पहले फ्राइबुलेटर में डालने के पहले टैबलेट का वेट ले लिया और निकालने के बाद तो पता चल जाता है कि कितना जो है उसमें क्या हुआ, लॉस हुआ टैबलेट के वेट में। During each revolution of tablet fall from distance. अब जैसे फ्राइबुलेटर है, फ्राइबुलेटर क्या करता है, रिवॉल्व करता है, लेकिन जो टैबलेट हमारी होती है उसकी कितनी स्पीड से वो नीचे गिरती है। भाई जाहिर सी बात सर्कल है, उसमें टैबलेट है, काफ़ी दूर तक तो कॉर्नर तक चिपके चिपके जाएगी, लेकिन जैसे ऊपर पहुंचेगी वो धम से नीचे गिर जाएगी, है ना। क्यों? क्योंकि जस्ट उल्टा हो गया, ठीक। तो वर्टिकल हो गया, जैसे वर्टिकल आता है तो वर्टिकल डिस्टेंस कितनी होती है, कित-, कितने ऊपर से टैबलेट फॉल करती है, टैबलेट गिरती है नीचे बेस पे। तो during each revolution of the tablet falls from distance is 6 inch, 15 inch, 22 inch या 25 इंच। तो ये क्या होती है, 6 इंच, 6 इंच की डिस्टेंस होती है। Okay, break the particle into smaller particle after swallowing. हम क्या लोग क्या करते हैं, जैसे सपोज करो टैबलेट ले ली, टैबलेट खा ली, तो पहले क्या होगा, पहले डिजोल्यूशन होगा उसका, कि फ्राइबिलिटी होगी, कि डिसइंटीग्रेशन होगा। तो बच्चों जब पहले, सबसे पहले तो भाई टैबलेट जब हम लोग खाएँगे तो क्या होगा, छोटे छोटे टुकड़ों में बट जाएगा, यानी particle into smaller particle after swallowing. तो जब स्मॉलर पार्टिकल में बट जाएगा तो उसको बोलते हैं हम लोग, टर्मिनोलॉजी होती है डिसइंटीग्रेशन। क्या होती है, डिसइंटीग्रेशन, जिसको बोलते हैं इन शॉर्ट डी टी। ओके, अब variation in percentage of medicament per tablet is due to the following. देखो क्या है कि कुछ लोग हो सकता है कंफ्यूज हो रहे हों, लेकिन मुझे ज़्यादा मज़ा इसलिए आता है क्योंकि मैंने इन्हीं सब चीज़ों को टैबलेट कैप्सूल ही तो बनाया है। बड़ी बड़ी कंपनी, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रियों में बहुत बड़ी बड़ी मशीनें होती थी कि एक एक दिन में मीन्स 15 लाख 20 लाख टैबलेट तक बनते थे, कैप्सूल फिलिंग हुआ करती थी। एक एक कैप्सूल के अंदर उसी में पाउडर फिल हो रहा है, सोचो उसी में टैबलेट फिल हो रही है, उसी में पैलेट्स फिल हो रहे हैं, एक ही कैप्सूल के अंदर सब कुछ फिल हो जा रहा है, सोचो एक साथ मशीन चल रही है, है ना। एफ टी नाइन्टी है, एफ टी फोर्टी है, एफ टी ट्वेंटी फाइव, बहुत सारी मशीनें रहती हैं। फिर variation in percentage of medicament per tablet is due to. अब वेरिएशन ऑफ परसेंटेज कैसे आ जाता है, मीन्स परसेंटेज में वेरिएशन किसमें, पर टैबलेट में अगर आया तो पहली चीज़ तो नहीं आना चाहिए।
अगर आया तो इनकी एक रेंज होती है। अब जिस कंट्री को आप टैबलेट भेजते हो उस कंट्री का अपना अलग अलग स्पेसिफिकेशन होता है। यूएस भेजना है तो यूएस का अलग होता है, श्रीलंका भेजना है तो श्रीलंका का अलग रहेगा, है ना। ऑस्ट्रेलिया भेजना है तो ऑस्ट्रेलिया का अपना अलग स्पेसिफिकेशन होता है। उसी स्पेसिफिकेशन के बाद मीन्स कि कितना वेरिएशन चलेगा, आईपी के अकॉर्डिंग अलग है, यूएसपी के अकॉर्डिंग अलग है, टीजीए यानी ऑस्ट्रेलिया के अकॉर्डिंग अलग है। ओके, तो जब इंडस्ट्री का नॉलेज होगा आप लोगों के पास तो आइडिया, बातें मेरी और अच्छे से समझ में आएंगी। फिलहाल अभी सब्जेक्ट के बारे में सोचो। तो वेरिएशन अगर आया तो अगर पुअर ग्रेनुलेशन हुआ, मीन्स मिक्सिंग सही नहीं हुई, इम्प्रॉपर ग्रेन्यूल बने, ग्रेन्यूल, ग्रेन्यूल अगर सही साइज के नहीं है, ग्रेन्यूल में फाइंस ज़्यादा है, अगर फाइंस ज़्यादा है ग्रेन्यूल कम है, मीन्स इसका रेशियो होता है कि इतना परसेंट ग्रेन्यूल इतना परसेंट फाइन, तभी आपकी टैबलेट सही तरीके से बनेगी। तो एक तो ड्यू टू पुअर ग्रेनुलेशन हो सकता है, variation in weight of an individual tablet. अब जो टैबलेट निकल रही है कंप्रेशन मशीन से, इसका क्या है, फिक्स होता है वेट, और भाई two point two five percent, two point five percent अलग अलग स्पेसिफिकेशन की इतना वेरिएशन चल जाता है। तो अगर वो वेरिएशन टैबलेट का ज़्यादा है, हालांकि आजकल तो ऑटोमेटिक मशीनें हैं, जैसे ही टैब वेरिएशन ज़्यादा आ जाता है अलार्म देके मशीनें बंद हो जाती हैं, ठीक। एरर ऑफ रैंडम सैम्पलिंग, अब जैसे वेट वेरिएशन है, टैबलेट का लेना है, हर आधे घंटे पे 20 टैबलेट का वजन करना रहता है, हर आधे घंटे पे, ठीक, चाहे जितना बड़ा बैच हो, हर आधे घंटे पे आपको वेट वेरिए टैबलेट का वजन करना है, 20-20 टैबलेट का। तो अब ये वेरिएशन अगर मतलब एरर हो गई, इसमें नहीं कर पाए आप, तो प्रॉब्लम हो सकती। मीन्स ये सारे रीजंस हैं जिन रीजंस की वजह से मेडिकामेंट पर टैबलेट, मेडिकामेंट कौन सा होता है, जिसको बोलते हैं एपीआई, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, मतलब जो दवा में आपका मेन, जो मेन, मेन एपीआई है, मेन इंग्रेडिएंट है, उसको क्या बोलते हैं, मेडिकामेंट, है ना। वो हर टैबलेट में बराबर होना चाहिए, ठीक। ऐसा तो नहीं कि ज़्यादा मेडिकामेंट एक टैबलेट में हो गया, बाकी टैबलेट में कुछ नहीं, बराबर। तो सब में होना चाहिए, तभी सबको बराबर फायदा मिलता है। यानी ये सारे फैक्टर्स जो है किसके हैं, वेरिएशन हो जाने के, कि इस तरह से प्रॉब्लम मतलब एरर हुआ इन चीज़ों में, इसीलिए variation of percentage of medicament per tablet होता है, ठीक। ये रीजंस हैं। मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट ऑफ टैबलेट, अब टैबलेट में मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट, बहुत सारे मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट होते हैं, राइट। तो जो मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट की अगर हम लोग बात करें तो कौन-कौन से डिफेक्ट हो सकते हैं। सपोज करो जैसे कैपिंग, कैपिंग डिफेक्ट हुआ। ये कैपिंग किसका डिफेक्ट है, ये कंप्रेशन का डिफेक्ट है। कहते हैं कंप्रेशन मशीन में आता है, लेकिन मैं कहता हूँ कि सच्चाई ये है कि ये ग्रेनुलेशन का डिफेक्ट है, मीन्स ग्रेनुलेशन की वजह से आता है। अगर पुअर ग्रेनुलेशन हुआ, ग्रेनुलेशन सही नहीं हुआ, तो कंप्रेशन मशीन में जब कंप्रेस करते हैं तो ग्रेन्यूल्स के बीच में एयर इंट्रैपमेंट हो जाता है। क्या होता है, ग्रेन्यूल्स के बीच में एयर इंट्रैपमेंट हो जाता है।
जिसकी वजह से क्या होगा, जब टैबलेट इजेक्ट होके बाहर निकलेगी तो वहाँ पे क्या बबल टाइप का हो जाएगा और वो कैप टाइप निकल जाएगा, जिसको बोलते हैं कैपिंग। ओके, ये एयर इंट्रैपमेंट की प्रॉब्लम होती है। ये तब होती है जब प्रॉपर ग्रेनुलेशन नहीं होता, या कभी-कभी क्या ग्रेनुलेशन क्या ओवर ड्राई हो जाता है, है ना, मॉइस्चर कंटेंट बहुत ही कम हो जाए। पिकिंग एंड स्टिकिंग, अब पिकिंग एंड स्टिकिंग देखो दो अलग-अलग चीज़ें हैं। पिकिंग मतलब कोई चीज़ पिक हो जाना, स्टिकिंग मतलब कोई चीज़ स्टिक हो जाना, ठीक। तो पिकिंग होती है कि जैसे सपोज करो इंडस्ट्री में, देखो जो मैं बोलता हूँ उसको फील करने की कोशिश करो तो समझ में आएगा। अब जैसे सपोज करो पंच है, है डाई पंच का नाम सुना ना, पंच है। अब पंच जो है नीचे टैबलेट को प्रेस कंप्रेस करने के लिए नीचे आया। अब पंच में क्या भाई, अब मान लिया मॉइस्चर ज़्यादा है तो क्या होगा, मॉइस्चर ज़्यादा है या फिर पंच में वेयर एंड टीयर है, वेयर एंड टीयर मतलब कहीं पे उसकी पॉलिशिंग निकल गई है, तो वो टैबलेट को कंप्रेस करेगा और कुछ पार्ट जो खुले पोर्शन में है वो जैसे ऊपर जाएगा पंच, वो उसके साथ पार्ट निकल जाएगा, जिसको बोलते हैं पिकिंग, यानी पिक करके, यानी कुछ पार्ट टैबलेट से पिक करके निकल जाएगा। अब स्टिकिंग की बात अगर करें तो स्टिकिंग केस होता है कि अगर मॉइस्चर में कंटेंट, मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा हो जाए, यानी चिपचिपा हो जाए, तो वो डाई वॉल्स पे क्या होता है, डाई होती है ना, डाई वॉल्स पे स्टिक हो जाता है, चिपक जाता है, उसको बोलते हैं स्टिकिंग। अब फिर आती है बात मॉटलिंग। अब मॉटलिंग में क्या होता है, मॉटलिंग क्या है, देखो एक तरह का कोटिंग का एरर होता है। इसमें क्या, जैसे कलर्ड कोटिंग्स होती हैं तो टैबलेट्स की सरफेस पे कोटिंग का जो है क्या होती है, मीन्स यूनिफॉर्म कलर नहीं होता, कलर में वेरिएशन हो जाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं मॉटलिंग। यानी ये सारे क्या है, मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट हैं। आप लोगों ने पढ़ा होगा, फिर भी मन नहीं मानता मेरा, थोड़ा बहुत मैं बता देता हूँ ना, लेकिन ये मैं मान के चलता हूँ कि ये सब आप लोग पढ़ चुके हो, ठीक। तो पढ़ भी चुके हो तो बोर मत होना, ये चीज़ें काम की हैं, आपको काम आएंगी एज ए फार्मेसी, है ना। नेक्स्ट है part of single punch tablet machine. Actually मेरे पास क्या है, एक कंप्रेशन मशीन का एनिमेटेड पिक्चर था, वो मैं ढूंढ रहा था लैपटॉप में अपने, मुझे मिला नहीं, अदरवाइज मिलता तो ये समझाने में बहुत मज़ा आता आपको देखने में भी। मीन्स वो पूरी कंप्रेशन मशीन थी और वो एनिमेटेड थी, अगर मैं उसको इसमें पेस्ट कर देता वीडियो में तो आप लोग एग्जैक्टली देख सकते थे उसको चलते हुए, ठीक। फिर भी मिलेगा कभी तो किसी में कभी टाइम मिला तो मैं दिखाऊंगा। तो बड़ा अच्छा पिक्चराइजेशन था, तो मैं सोच रहा था वो यहाँ लगाने का, बट कोई नहीं, ऐसे मैं समझाने की कोशिश, कोशिश करता हूँ। Part of single punch machine आप लोगों ने देखा होगा अगर आप लोगों के कॉलेज में हो, क्योंकि मैंने तो अपने यहाँ बच्चों को दिखाया है, इवन मेरे कॉलेज में जो बच्चे हैं उन्होंने, उन्हें आइडिया होगा इस बात का ना, और उनमें से भी कोई ऐसे हैं जो नहीं देखे हैं तो मुझसे मिलना, कॉलेज में है सिंगल पंच मशीन, वो मैं दिखा दूंगा। तो सबसे पहले देखो, चाहे सिंगल पंच हो, चाहे डबल पंच हो, चाहे मल्टीपल पंच हो, है ना, चाहे 67 स्टेशन हो, चाहे 121 स्टेशन हो, किसी भी कोई भी स्टेशन हो, सब में चीज़ें वही होती हैं, ठीक। बस नंबर ऑफ स्टेशन यानी नंबर ऑफ पंच सेट बढ़ जाते हैं। हॉपर, हॉपर किस लिए होता है? हॉपर होता है फीडिंग के लिए, मीन्स पाउडर डालना है उससे।
ड्राइविंग व्हील्स, ड्राइविंग व्हील्स होती है उसको चलाने के लिए, ठीक। अब यहाँ पे ड्राइविंग व्हील्स है सिंगल पंच में, अब वहाँ पे क्या पंच रोलर्स रहते हैं, है ना, तो वो मोटर से चलते हैं। पंच सेट, अब पंच सेट देखो, सिर्फ पंच सेट में क्या एक अपर पंच, एक लोअर पंच और डाई, इतना मिलके एक बनता है क्या, पंच सेट। सिंगल पंच से पंच सेट कभी नहीं बनता। जब भी पंच सेट की बात की जाएगी उसमें अपर पंच, लोअर पंच और डाई, ये तीनों चीज़ें जब एक साथ मिलेंगी तो that is called punch set, ठीक। सी में क्या है, capacity regular regulator. Capacity regulator in the sense कि भाई जैसे आपको टैबलेट बनानी है तीन एम जी की, तो उसमें क्या है कि आप जो है कैपेसिटी को क्या रेगुलेट कर सकते हो, कितना हॉपर से पाउडर डाई टेबल, जो डाई टेबल होती है जिस पे डाई लगी हुई होती है ना, वो फिल होती तभी तो पाउडर कंप्रेस होता है। तो डाई टेबल पे कितना पाउडर आना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा पाउडर आएगा तो ओवरफिल हो जाएगी, ओवरफिल होने के साथ साथ क्या होगा, पाउडर का लॉस ज़्यादा होगा, है ना, लॉस ज़्यादा होगा तो बैच में प्रॉब्लम आ सकती है, कॉस्टली हो जाएगा। तो कैपेसिटी रेगुलेटर और इजेक्शन रेगुलेटर। इजेक्शन मतलब जब कंप्रेशन के बाद सही समय पे टैबलेट डाई टेबल से बाहर आ जाए। तो ये सारी चीज़ें किस में होती हैं, सिंगल पंच टैबलेट मशीन में, ठीक। क्या है, मैंने बताया ना, जब इंटरेस्टिंग टॉपिक होता है, मन तो बहुत करता है मैं टैबलेट पे, आपके कैप्सूल पे, इंडस्ट्री पे, मशीनरी पे मैं बोलने लगूँ तो पूरा दिन कम पड़ जाए मेरे लिए, क्योंकि बताया ना कि दस साल का एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस होता है और यही सब काम करते हुए, ठीक। तो मैग्नीशियम स्टेरेट यूज्ड है, मैंने मैग्नीशियम स्टेरेट स्पेशली ले लिया, ठीक। यहाँ पे टेलकम भी ले सकता था, और भी सारे बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं कोई भी ग्लाइडेंट, कोई भी लुब्रिकेंट, कोई भी एंटी एडहेसिव ले सकता था, लेकिन मैंने मैग्नीशियम स्टेरेट लिया क्योंकि ये मल्टीपर्पज़ है, ये मल्टीपर्पज़ है। इंडस्ट्री में भी टैबलेट में किसी तरह कोई प्रॉब्लम आती थी तो हम लोग ढूंढते थे क्या मैग्नीशियम स्टेरेट कहीं से मिल जाए, ठीक। तो magnesium stearate used as lubricant. देखो पहली चीज़ तो समझो लुब्रिकेंट क्या होता है। लुब्रिकेंट मतलब पाउडर के बीच में, ग्रेन्यूल के बीच में, एक दूसरे के बीच में किसी तरह का कोई फ्रैक्शन को कम कर दे, एक दूसरे के बीच में फ्रैक्शन को कम कर दे, यानी inter particular, inter particular fraction अगर कम हो जाए तो that is called lubricant, means easily moving हो जाएगा ना, चाहे पाउडर में डाल दो, डाई पंच में भी लुब्रिकेशन का काम करेगा। अब ग्लाइडेंट में क्या होता है, ग्लाइडेंट मतलब इंप्रूव फ्लो प्रॉपर्टी, ग्रेन्यूल की ग्रेनुलेशन करते ही इसीलिए ताकि फ्लो प्रॉपर्टी बढ़ सके। इसीलिए कभी-कभी क्या होता है, कंप्रेशन के पास बाद वापस उसको ग्रेन्यूल बनाना पड़ता है अगर उसकी फ्लो प्रॉपर्टी बढ़िया नहीं है तो, ठीक। फिर दूसरा क्या, एंटी एधेसिव। एंटी एधेसिव मतलब, एंटी एधेसिव मतलब जो चिपकने ना दे, मतलब अब चिपकता कहाँ पे है, जैसे क्या स्टिकिंग हो जाती ना, स्टिकिंग में क्या होता था, डाई टेबल पे, डाई वॉल पे चिपक जाती थी टैबलेट, या पंच पे पिकिंग हो जाती थी। तो इन सब चीज़ों के लिए एंटी एधेसिव मटेरियल मिलाया जाता है। और मैग्नीशियम स्टेरेट हमारा लुब्रिकेंट की तरह भी काम करता है, ग्लाइडेंट की भी तरह काम करता है, और एंटी एधेसिव प्रॉपर्टी भी होती है, इसीलिए मैग्नीशियम स्टेरेट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक।
ड्राई हीट स्टरलाइजेशन, भाई कितना होता है temperature? 100 degree Celsius for 30 minute, 160 degree Celsius for 30 minute, 100 degree Celsius for 2 hours and 160 degree Celsius for 2 hours. तो what is the answer of this dry heat sterilization is 160 degree Celsius for 2 hours. कितना? 160 degree Celsius for 2 hours. ठीक, इस पे क्वेश्चन आते हैं, इसी तरह के आएंगे तो कंफ्यूज हो जाओगे टेम्परेचर में, पहले बता रहा हूँ। मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन अभी मैं आंसर बताता चल रहा हूँ इसलिए बहुत आसान लग रहा है, जब मैं टेस्ट लूंगा तो समझ में आ जाएगा अच्छे से, है ना। तो मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन 115 से 116 डिग्री सेल्सियस फॉर 60 मिनट, 135 से 140 degree Celsius for 30 minute, 135 to 40 degree Celsius for 60 minute and 115 to 116 degree Celsius for 30 minute. तो option is 115 to 116 degree Celsius for 13 minute. This is the temperature for sterilization, moist heat sterilization. ठीक, material is heated at 80 degree Celsius for 1 hour on each of 3 successive days. ठीक, तो क्वेश्चन समझो, material is heated at 80 degree Celsius for 1 hour, ठीक, on each of 3 successive days, यानी लगातार 3 दिन तक एक घंटे के लिए 80 डिग्री सेल्सियस पे मटेरियल को हीट किया गया। What is this? Pasteurization, chemical method of sterilization या tyndallization, sorry tin tin distillation, tin distillation, distillization, tyndallization बोलता हूँ मैं अक्सर, है ना। तो प्रोनाउंसिएशन पे ज़्यादा मत जाना, देख लेना अपने हिसाब से जो भी बोलना हो। फिलहाल दिस इज कॉल्ड टिंडलाइजेशन। क्या बोलते हैं? टिंडलाइजेशन। आप कुछ भी बोल लो उसको, कुछ भी अपनी लैंग्वेज में, ठीक। नेक्स्ट है हमारा गैसियस स्टरलाइजेशन। गैसियस स्टरलाइजेशन भाई ये क्वेश्चन आपके सीनियर्स में आया था ना। फॉर्मेल्डिहाइड, इथाइलिन ऑक्साइड, प्रोपियोन लैक्टोन। तो गैसियस है, देखो फॉर्मेल्डिहाइड बहुत पुराने टाइम पे फॉर्मेल्डिहाइड यूज़ किया जाता था गैसियस स्टरलाइजेशन के लिए, बाद में कैंसरस हो गया, इसको बंद कर दिया गया। फिर आया क्या, उसको रिप्लेस कर दिया फॉर्मेल्डिहाइड को किसने, इथाइलिन ऑक्साइड, ठीक। इथाइलिन ऑक्साइड से आज भी बहुत सारी जगहों पे स्टरलाइजेशन प्रोसेस चलता है। अभी नया केमिकल ऐड किया है प्रोपियोलैक्टोन। कौन सा? प्रोपियोलैक्टोन फॉर गैसियस स्टरलाइजेशन। तो इथाइलिन ऑक्साइड और प्रोपियोलैक्टोन आज की डेट में चल रहा है। ये उम्मीद की जा रही है कि आने वाले समय में इथाइलिन ऑक्साइड को प्रोपियोलैक्टोन भी रिप्लेस कर सकता है, राइट। तो यानी कि कुल मिला के ये समझो कि ये तीनों क्या है, गैसियस स्टरलाइजेशन, ये गैसेज हैं जिसके थ्रू स्टरलाइजेशन फर्दर प्रोसीड किया जाता है, ठीक।
Which is not mechanical method of sterilization, इनमें से कौन सा मैकेनिकल मेथड नहीं है स्टरलाइजेशन का? Ceramic filter, Sitz filter, membrane filter and gaseous sterilization. तो इनमें से कौन सा मैकेनिकल स्टरलाइजेशन नहीं है? Not a method of mechanical sterilization. तो सेरेमिक फिल्टर भी मैकेनिकल स्टरलाइजेशन है, सिड्स फिल्टर या सिड्स फिल्ट्रेशन मैकेनिकल मेथड है, मेम्ब्रेन फिल्टर या मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन ये भी मैकेनिकल मेथड में है, लेकिन gaseous sterilization that is comes under in chemical method. Which type of method? Chemical method. It means gaseous sterilization is the not mechanical method of sterilization, यानी कि D ऑप्शन इज करेक्ट है। Okay, drying suitable for thermolabile material. पहले तो समझो थर्मोलेबाइल, हीट ज़्यादा देने से मटेरियल डीनेचर्ड हो जाता है या डिस्ट्रॉय हो जाता है, that is called thermolabile material. अब कौन सी ड्राइंग सुटेबल रहेगी थर्मोलेबाइल मटेरियल के लिए? ट्रे ड्रायर, टनल ड्रायर या एफबीडी? एफबीडी की अगर बात करें तो व्हाट इज एफबीडी? पहले मैं आंसर बता देता हूँ किसका आंसर है क्या। एफबीडी थर्मोलेबाइल मटेरियल्स को क्या करते हैं, एफबीडी में ड्राइंग करते हैं। एफबीडी का फुल फॉर्म होता है फ्लूडाइज्ड बेड ड्रायर्स। इसमें क्या है कि एक फिंगर, फिंगर बैग लगा हुआ होता है, फिंगर बैग क्या ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहता है, जिसके थ्रू और ऊपर से क्या इनलेट ड्राई एयर आती रहती है और उससे क्या होता है मटेरियल क्या हवा में रहता है और हवा में रहते रहते ड्राई हो जाता है, दैट इज कॉल्ड फ्लूडाइज्ड। यानी एक फ्लूडाइज्ड मीन्स उस तरह का बन जाता है जैसे स्टॉर्म नहीं बन जाता, तो फ्लूडाइज्ड बेड ड्रायर बोलते हैं, that is called fluidized bed dryer, यानी डी ऑप्शन सही है। इस तरह से 25 क्वेश्चन आपके सही हुए, इनकी प्रैक्टिस कीजिए और कंटिन्यू पढ़ते रहिए और लिंक शेयर करते रहिए। Okay, bye.